हमारा जो आज का फ़र्स टॉफी के पॉस्प्राइज लागत मों पूठी है लागत से तात्परे माल अत्वा सेवाओं को प्राप्त करने पर किये गए वैसे हैं चाहे वे रोकर इजी संपत्ती अंशोवे सेवाओं के बहिर गम्मन के रूप में ही अत्वा उससे संबंदित दाय तो उत्पनों हो गया हूँ साधारा नार्थ में माल या वस्तु का क्रेम मुल्य चल अचल संपत्ती की दशा में उसे लाने की मजदूरी इस्थाई संपत्ती की दशा में स्थापना व्याओ का योग लागत मुल्य कहा जा कि हम कोई भी माल खरीदे हैं वो हमने कितने में खरीदा यानि हम ऐसे कह सकते हैं कि हमारी जो लाई हुई चीज जो भी हम खरीद के ला रहे वो हमें कितने में बढ़ी कि कैसे, मानलो को इस्था ही समपत्ति है, मानलो जिसे फरणीचर वगेरा हो गया, तो हमें पता है कि उसको एड़िस्ट करने के लिए हमें लेबर की जुरत पड़ेगी, या हम उसे हाथ में नहीं लाता है, जैसे पोन होता है, उसको तो हमें अपने अपने हाथ जैसे वो फरणीचर हमने कितने का खरीदा, ठीक है, उसके अलावा जो हमारा किराया लगा, भहां से लेकर रहा तक लाने का, तो हमने उसे एड़िस्टर वाया, लेबर वगेरा जो लगी, उसका जितना भी हमारा खर्चा हो, वो सब मिलकर जो एक तयार, एक अमांट जो यानि लागत मूल हमारी इसमें कितनी लागत लगी है। समझ में कोई भी चीज हम खरीदे हैं तो वह आमे कितने की पड़ी जैसे मानलो एक ट्रेडिंग बिजनस है, मानलो गार्मेंट का कोई बिजनस है तो हम एक सब काफी सारे लेकर आते हैं कपड़े, ठीक है? जैसे मानली जी हमको कपड़े बगेरा लेकर आया है, ठीक है? उसके बाद वहां से अगर मानलो दिल्ली से या मानलो जैपूरा भीजगर सक भी अगर आ रहा है तो आपको पता है टार्म को का किराया हो गया, ठीक है? तो यह सारी चीज ना वह उसी में एर करते हैं और जब वह आगे सेल करते हैं, तो अपना प्रॉफिट और अपनी लागत मूली देखकर सेल करते हैं तो कॉस्प्राइस समझने के लिए इतना समझ लीजी कि कोई प्रॉडेक्ट, कोई भी सामान हमने वह खरीदा वह हमें कितने में पढ़ा है, ठीक है? क्लियर कॉस्प्राइस होती है, उसकी लागत मूली कि हमने उसमें कितनी लागत लगाई है, ठीक है? बुक वैल्यू, तो जैसा मैंने आपको पताया था कि हम जो स्टॉक खरीदते हैं, उसकी एंट्री हमें टैली के अंदर करनी बढ़ती है, ठीक है? कि स्टॉक का नेम, क्वांटिटी, अमाउंट, यह सारी चीज़े हमें उसमें एंट्री करनी होती है, ठीक है? तो बुक वैल्यू क्या होती है? हमें ना स्टॉक के एंट्री करनी होती है, कि हमने कितना स्टॉक खरीदा है, कि कितना स्टॉक पर्चेस की है? तो स्टॉक की एंटेयर हम कैसे करते हैं? स्टॉक का नेम की है एसे हमने क्या कॉन सा प्रोडेक्ट खरीदा है? उसकी क्वाण्टिटी, अमांग्ट, ठीक है? यह सब हमें एंटेयर करने होती है. तो बुख वेलू क्या होती है? कीसी प्रोडेक्ट हो? फ़रीदा हुआ जो माल डालूंगी मैं, वो मेरी book value होती, यानि खाते में आप कितनी value दिखाते है किसी product की, वो आपकी book value कहलाती है, ठीके, एक बार छोड़ी देख लो, कि लेखा पुस्तकों में संपत्तियों को जिस मुल्य पर दिखाया जाता है, जैसा मैं आपको बदा था लेखा पुस्तक यानि जो हमारी sheet होती है, जिसमें हम एंट्रीज करते है, तो हम एंट्रीज में लेखा पुस्तकों में संपत्तियों को किस मुल्य पर दिखाया जाता है वह उस संपत्ति विशेश का उस तक मुल्य कहा जाता है, ठीक है, तो book value का आपको बदा चल गया, देखो cost price, book value क्या cost price की, किसी product की हम कितनी लागत लगती है, हमें वो product कितने में बढ़ता है, ठीक है, फिर उस product को हम accounts के अंदर, खातों में कितने का दिखाते हैं, वो हमारी book value की कहलाती है, next है हमारी realizable value, realizable value कि हमारा जो product हमने खरीदा है, चीक है, उससे हम कितने तक में sale कर पाते हैं, जैसा कि आपको बता है, कि आप सभी को बता है, अगर हम कोई भी product, मान frequency, अगर हमारा business, अगर हम कोई product खरीते हैं, तो हमसे मेरा यतने में खरीटे जुठे नहीं हैंग जुष्ण परत के माननों कोई जीज ओगर मुझे थे यह घर मुझे 10,000 में यह सेड़ खर दूलगी तो मेरा तो प्रॉपिtv म Wesudika मेरी जिसन्ती लाग्गत लगी मुझे वहीं दो वाकस मिलना बट मेरा प्राफिट कहां से हुआ तो क्या होता है कि जो भी होते हैं शोके परस आहिए इस रखर के बीजिनका अभी यह रिदन स होता है, तो क्या करते हैं, जितने में इपकला होती है किसी भी product को sale करने से पहले कैसे देखते हैं, पहले उनकी लागत मुल्य आ जाये हों के पास, ठीक है, प्लस वो उसमें अपनी percentage के according अपना profit भी add करते हैं, ठीक है, और फिर वो उस product को sale करते हैं, मान लो कोई चीज उनको 10,000 की पढ़ी, तो 10,000 तो उनका लागत मुल्य हो गया उसके अलाबा मान लो, उन्होंने 1,000 रुपे add कर दियो, ठीक है, या 1,000 रुपे हमारा profit है, तो बो product जब 11,000 में sale होगा, तब उनको 1,000 का profit मिलेगा, किसी भी संपत्ती को बजार में बेचने से, प्राफ्ट होने वाली राश्ची वसूली मुल्य कही जाती है, किसी भी कम अत्वा अधिक हो सकती है, हमारा पुस्तक मुल्य क्या होता है, कि हमने किसी product को कितने में खरीद है, अब आपको पता होता है, कि जरूरी नहीं होता है, कि हमेशा हम जितने में लाएं, हम उस product को उतने में ही sale करें, कि सम रिलाइज़ेबल वैल्यू के बार में पढ़ जा में आपको वदा है, कि उस तक मुल्य से कम अधिक हो सकती है, तो मैंने आपको बताया था, कि जरूरी नहीं होता है, कि हमारे जितनी book value है, उतनी हमारी realizable value भी होता है, क्योंकि हमारे book value क्या होता है, कि कोई product हमने कितने में खरीद, कि हमें कितने में पढ़ा, लेकिन जरूर कि अगर जिसे जो गर्मी के आइटम से जैसे कूलर, पंखा, अगर इन्हें ऑफ सीजन में खरीटे हैं, तो इस सस्ती रेट में मिल जाते हैं, तो क्या होता है, हम सभी को बता है कि ऑफ सीजन में उन्ची जोगा यूज नहीं आता है, लोगों के डिमांड ही नहीं होती है, तो सस्ती हो जाती है, तो क्या ही बार ऐसा होता है कि वो कम रेट में विख जाती है, तो वो होता है कि रिलाइबल वैल्यू, बुक वैल्यू से क्या ही बार कम भी होती है, और ज्यादा भी, जैसे शादियों का सीतन होता है, उस टाइम पर कप्ड़े या, कप्ड़े आँ हर ची 5,000 थे यां मतलब कि हमें वेमारा कॉस्ट प्राइज भी नहीं मिला है को स्वास से भी कम रेंट में अगर हम किसी प्रोडेक्ट कोimm require तो हमारा क्या क्या वो लौ स जाता है और अगर उसे ज़्यादा में तो हमारा cost price तो आही रहा है, उसके लावाद 4-5 जार का जो हमें profit हो रहा है, वो हमारा profit होगा, ठीक है? क्लियर है cost price, value, reliable value Next, जो topic है हमारा वो income expense का, इसको पहले देख लिए income or expense, आप सभी धान से क्या होती है, आएवे, यानि हमारी कहां से तो पैसे आ रहे हैं और कहां का खड़ जो हो रहे है, वो चीद होती है, तो इंकम के बारे में देख लेते हैं, यह website क्रियाओं के कारण नगदी का अंतरप्रवा है, यानि हम तो website करते हैं, तुद में हमारी न प्रदान करने, या फिर सेवाय प्रदान करने के बदले आहादा दलाली, कमिशन, ठीके, ब्यास, अच्वा संपत्ती के किराय के रूप में प्राफ को सकता है, तो आप सभी को पता है कि सब का काम करने का अज हर किसी की अलग जौब है, हर किसी का अपना-पना काम है, तो का अलग अलग होता है, तो इंकम के बारे में मैं आपको बदा जाते हैं, तो इंकम के दो ताइक होते हैं, तो दो प्रकार की इंकम होती है, एक होती है डारेक्ट इंकम और एक होती है इंडारेक्ट इंकम, तो एक जो हमारे बिसनस से, मतलब जो काम हम कर रहे है, उसके हमें जो इंकम होती है, वो हमारी डायरेक्ट इंकम खहलाती है, for example, मानलो मेरा लैप्टॉप बगेरा के शोरूम टाइक है, जिसमे मेरे लैप्टॉप, सारे लेक्रोनिक्स आइटम्स की सेल कर रहे हैं, तो उनके सेन करने से जो मुझे इंकम होगी, वो मेरी डायरेक्ट इंकम होगी, उसके अलावा, अदर तरीके से मेरी जो भी इंकम होती है, जैसे मैंने मेरे घर का एक पोर्शन किराय पर दे रहा है, तो वो मेरा रैंट आएगा जो मेरे पास, वो मेरे लिए है तो इंकम कैंब आख रहा है तो कहने का मतलग कि आपका जो में कामकुतर रहें कर वो तो आपकी डायरेक्ट से रहा है Department की और दॉड्र शुट संब बहुत बन्कम भी वह सारी आपकी इंडायर विसंतर ऐगे के स्युंक्या चलिए है के लिए रहां टो हम चीजब हमारा जो फिंदिंस है जो हम काम कर रहे है उसके कानेक्टर जो हमारे खर्चे हूँगे वहमारा हमारी टायर चीजम क ही ंपा स्वाहरा हूचे रहे होठडी प्रasan जिलिए हैं थीद्सलेटेम्स ले ले लिए कि मान लीजे, expense मेरे बिजनस से connected, या नहीं कि मान ले जाने, लाने ले जाने का कोई खर्चा हो गया, या मेरी कोई factory वगेरा का rent हो गया, electricity हो गई, तो ये सब मेरी direct expense में आएंगे, वहीं, मान लीजे, मैंने किसी से उधार पैसे ले रखे, मैं उसे interest दे रही हूँ, या मैं कि तो ये सब खर्चे तो ही न, ये सब अपने खर्चे तो ही, ठीक है, लेकिन फरक क्या है, कि वो indirect में खहलाएंगे, तो direct indirect में फरक क्या देखो, income expense, income expense आप सभी जानते हो, दोनों का सेम है, direct indirect, direct indirect, फरक कितना है, कि जो direct हमारे business से connected income है, कि जिस चीज का हमारा business है, तो वो हमा झाले से common common good, फरक कि जो direct expenses है, direct expense, आपर तारीके से मेरा सी, जितने भी income and expenses होते हैं, वो indirect में चले जाते हैं, थीके, जिसे direct indirect मान लीजिए, एक मान लीजिए, you say, अपना manufacturing काably बिजन से, ठीक है, मान लो मेरा manufacturing का बिजन से, मैं कुछ बनाते हैं, ठीक है, है तो फैक्टरी और रेंट जाता है या फिर फैक्टरी के विडिय पे उप्स मी इसीटनाओ और हमाल हमारे लोगा वह ससकी शाथ हुड्धे करेंग करेंब दोन कर दो जूखर रहा है उसके मेरा फोलके 22 हो रही है उसके लिए रेंट जा तो पेक्टरी का जो यानि आप ऐसे समझ ले कि अगर हम एनुफेक्टरर हैं और अगर फैक्टरी का या कार खाने का फरम इन चीज़ों का खिराया एलेक्टिसिती का बिल यह सब जाता है तो यह तो यह सारे डायेक्ट के अंडर आते मैंने आपको जैसा कि बता है कि जो डाये हमारे बिदनस से कनेक्टेड हो हमारे माल से कनेक्टेड हो जैसे मैंने आपको बदा है कि हमारी डायेक्ट इंकम क्या होती है कि हमारे माल की सेल होना जिस चीज़ का हमारा बिदनस है उस माल की अगर हम सेल कर पा रहे हैं तो वो हमारा क्या होगा डायेक्ट ठीक उसी तरह उ ठीक उसी तरहें अगर हम ओफिस का रेंट दे रहे हैं या ओफिस की एलेक्रिसिटी का बिल वगिरा पे कर रहे हैं तो वो हमारा इंडारेक्ट के अंडर जाए रहा है तो यह कंफूजन रहे जाता है और था भी इसलिए क्लियर कर देती हूं मैं कि मान लीजी अगर हम मैनुफ जैसे आज अगर हम एम्ट इंपोर कर दे रहे हैं तो वो हमारे लिए हमारा इंडारेक्ट एक्समेंस इसके अलावा अगर आगर आविल दे रहे हैं रैंक का भील में आपढ़ा पर की दे रहे हैं, इंट्रेस्ट पे कर रहे हैं, डिस्काउंट दे रहे हैं, ठीक है? इसे अलावा इंट्रेस्ट मिल रहा है, ठीक है? या फिर हमने कोई portion किरा है वगिरा पर दे रखा है वो अपर आप ठोड़ा है तो दिखो अब ऐसे समझिए कि हमारे stock हमारे माल से connected जो भी हमारे expense होंगे वो सारे direct होंगे other expense तो फिर indirect में जाएंगे ठीक है income का भी same है जो हमारा business है उससे connected हमार हाले जो उसके sale से connected उसके sale से जो हमारे is Siri हो रही है वो हमारी direct income कहलाएगी एंधर तरीख से जो income हो री हो या direct income कहलाएगी टीके कि युकAD के बाकि जब हम entries करेंगे तो तो आंट जब हमारे सामने आएंगी तो आपको फार्ट पता चलेगा कि वो जाएगी या ईंडिरेक्त में जाएगी तो जब हमें द्र।फ करेंगे तो आपको इ आहेंगी कि यह और कर दो किके अ क्सावार्ट है य्यां उच्तर का संद्धायज को है अगर मैं की अपने छोत आथ रूट Mississippi तो डेक्टर्स हमारे क्या होते हैं बे व्यक्तिया संस्था हैं यानि बे लोग या फिर वो फरम जिनको हमने कभी पैसे उधार दिये हूँ या उन्होंने कभी हमसे उधार माल खरीदाओ तो वो हमारे डेक्टर्स होते हैं कि जो खुबे हो देंदरिक्रो Portal अंगा करोगु कि देंदर बोलो होते हैं जिनकी तरफ में पैसे आएंगे यानि अगर हमने कभिज उनको धार माल दे दिया हो या उधार में पैसे दे रहना है तो में पैसे करेंगे तो वो हमारे देंदार हो जातें, तो डेटर्स हमारी संपत्ति के हलाते है, ध्यान रखना, ठीके, और ख्राइडिटर्स हमारे लिए हमारी lightning यानि zeवम्मेदारियों में काउंट होते हैं, ग्राइडिटर्स वे अधंस्टाले कि व्यक्ति से कोई राशी लेनी ऊओ यानि वे लोग। जिने हमें पैसा देना हो। धेते हो है lly का भी हमने उधार माल खरीदा डभी हमने उधार पैसा लिया हो तो भू किसवर हमारे टेलेंडर करें, तृम् अन्यकरण को बचिते हैं, यहीं वि अन्यकरणों से राशिव करने हो, वहीजीन बचिते हैं, यहीं सकते हो, यहीं संदाल LGBTQ var, जैसे एक व्यापर से एक व्यापर से आपने माल खरीद ईक्ष्थ लिए तुशरे व्यापर के लिए. तो वू हमारे क्या हो जाते हैं भ्यापर जाते हैं व्यापर पर और थे पैसे लेने हो। तो हमारा व्यापारिक देंदार, व्यापारिक जो ठांडेट्शन होगा वो कहलाएगा, व्यापारिक देंदार हो गया है, ठीके, वही अगर उन्होंने वुसे फसनली उधार पैसे लिए, तो वो अन्य देंदारें मैं आ जाते हैं, या अधर मैंने किसी रिलेटेस्स वगेरा को दिये तो वो मेरे अन्य देनदार हो जाते हैं ठीक कुसी तरह क्रेडिटर्स होता है ठीक है अन्य क्या है व्यक्तियों देता संस्ताओं से उधार माल खरीदा गया हो यानि हमने अगर मान लोग किसी बड़े शोरूम से और बड़ फैक्टरी वगेरा से अगर हमने उधार माल खरीद लिया है तो उनसे हमारा जो टांजेक्शन जो हमारे लिए वोंगे वो हमारे व्यापारिक देनदार कहलाएंगे ठीक है और अन्य कारणों से जिन पक्षकारों को राशी लेनी हो यानि अन्य रीजन से यानि किसी तो उध परसनली अगर हम ने किसी से पैसे लिया हुं उसकी एंटरी अमें नहीं करनी हो टी है हम टैली में सिफ पुन ही चीज़ों के आयंटरी करेंगे जो हमारे बिजशन से चनेक्टेड हो यानि अगर बिजनस के काम के लिए अगर अप उधार पैसे ले रहे है तो अम उनकी कि अगर वहां से पैसे लेते हैं, संपत्ती लेते हैं, माल लेते हैं, तो हम ड्राइंग के अंडर्व को दिखा देते हैं, वैसे डेक्टर्स, क्रेड़ेटर, इंकम, एक्समेंस, यह चार्जू हैं, टॉपिक्स यह बहुत बेसिक टॉपिक है, और इनहीं की एंट्री बार बा और देंदार और लेंदार, मैं आपको बता जीती हूँ, कि देंदार या लेंदार हमें तब ही मेंशन करना होगा, जब ट्रांजिक्शन उधार में हो, क्यों कि आप सुथ बताएं, कि कोई हमारा देंदार तो तब होगा जब वह उधार में माल लेगा, ठीक है, अगर मान लेंगे उधार में कैश खरीदेंगे तब यह तो हम किसी को देंगे वह हमसे तब यह तो मांगेगा अगर मान जी है हमने सामने माल खरीदा और उसके बदले में हमने उन्हें यह ताम हो गया ना हमारे पास गोट शाया उसके बदले में उनके पास कैश चले गया तो मैं आपको बता देतू की डेटर्स्ट्रेटर वाली कंडिशन तब ही आती जब टांजिक्शन उधार में जी जी करेंगे तो जी पर करेंगे माल आया और कैश मेंट्री होती है यानि आपको यह दिखाने की ज़रूद नहीं होती है, कि आपने किसे माल खरीदा या आपने किसको माल बेचा अगर आपका ट्रांजिक्शन कैश में हुआ है तो यह चीज आपको तब भी दिखानी होती है जब आपका ट्रांजिक्शन उधार में हुआ है और सीधी सी बात है कि ट्रांजिक्शन उधार में हुआ है तो आपको व्यक्ति की डीटेल्स दिखानी होती है और जब हम व्यक्त मुझे नाम की डीटेल्स तो रखनी पड़ेगी ना कि मैंने उनको मैंने उनको उधार में माल खरीदा है तो खरीदने की एंट्री हम करते हैं जैसे पर्चेस अकाउंड डाविट टू राम अकाउट एंट्री आपको आगे मैं समझाऊंगी तब आएगी तो अभी मैं आपको घरीद लिए और टू कैश अकाउंट मैंने कैश दे दिया वहीं अब एंट्री है कि पचेस अकाउंड डाम अकाउंड की मैंने आपको आपते हैं जब नेक्स्त जब मैं उनको रेटन की एंक्री करूंगी तो जो ट्र्रेट पक्ष यानि राम अकाउंड उसको मैं डाइबिट कर दूँ है कि एंट्रिस करेंगे आगे और अच्छे से क्लेयर में समझ में आज रहेगा ठीक है तो इंकम एक्सपन्स डाइटर किसका कोई डाउट है कोई कॉश्चन है नो मैं ठीक है तो मैं पूछती हूँ अच्छे करेंगे यानि हमारे बिजनस की चलाने में ठीक है हमारे जो भी खर्चे होते हैं वो सब हमारे एक्सपेंसे होते हैं ठीक है एक्सपेंसे हमारे दो प्रकार के होते हैं दो प्रकार के एक डायक एक इंडायक हमारे बिजनस से connected जो हमारा खर्चा होगा for example मैंने आपको तीन बिजनस बताये service, trading और manufacturing ठीक है अब service में अगर मान लो service का मान लीजिए मेरा e-mitr का साम करती हूँ ठीक है अब इस condition में मेरा direct expense कौन सा होगा अगर मेरा service का business है और उसमें मेरा e-mitr का है तो आप मुझे बता है कि हमारा direct expense कौन सा होगा मेरा direct expense होगा क्या हो सकता है मेरा net क्योंकि e-mitr का काम तो laptop, computer और सबसे ज़्यादा जो use आता है वो net तो net का जो मेरा recharge होगा ठीक है net का जो मैं बिल पे करूँगी वो मेरा direct expense कहलाएगा वहीं trading का business है, ठीक है? trading में क्यों होता है कि माल खरीदना और माल बेचना तो माल के लाने ले जाने का जो मेरा खर्चा होगा प्लस जो खरीदने का खर्चा होगा यह सम मेरा direct expense कहलाएगा वहीं manufacturing में क्यों होता है कि manufacturing में product बनता है तो बनने में मान लीजे कि कुछ मशीन आप जानतों कि लाइट से चलती हैं तो मान लीजे लाइट से चलने वाली मशीनों में अगर मेरा प्रोड़क्ट बन रहा है तो इलेक्रिसिटी का जो बिल्म होगा वो मेरा डारेक्ट एक्सपेंस कहलाएगा तो बहीं प्रोड़क्ट का जो रेंट होगा वो मेरा डारेक्ट एक्सपेंस कहलाएगा समझ में आपको तीनों देखो जिस्टे भी बिजनस होते हैं उन सबको इन तीनों के अंडर डाला जाता है अर्मेन आपको तीनों का एक्जामपल देखके समझा दिया इंडिरेक्ट में कौन से एक्सपेंस आते हैं, कि आपका जो काम है, उसको छोड़ के, जैसे मान लीजे सर्विस, सर्विस में मेरा मैंने आपको बता है कि मान लीजे मेरा इमित का है, तो नैट का मैंने आपको बता दी, अब इंडिरेक्ट में क्या हो सकता हैं, इंडिरेक्ट यह सारे मेरे इंडरे एक्समें में मानलिजिए आपका कोई ओफिस है ठीक या आपके अडर दो चार लोग काम कर रहे हैं तो उनकी सालरी हो गई है एमप्लोइस की जो सालरी है आपके ऑफिस का इसका बिल वगारा है तो इस सब इंडरेक्ट में आते मैंनूफेक्टरिंग में बीमानी जब कि एक फैट्री तो फैट्री में तो ओनर बैखते नहीं ना उनका कोई अफिस होता है तो सेम चीज्ज ऑफिस का जो भी एंप्लोई की सेलरी या लेबर की जो आपकी सेलरी वगरा होगी इस सब आपके इंडरेक्ट के अंदर आती हैं एंप्लोई की होती है सब इ एक electricity का बिल आ गया या फिर एक किसी और का आ गया तो आपको ये भी बताया जाएगा कि आपको कहां का बिल पे करना है तो जैसे जैसे question आते हैं तो और चीते clear होती जाती है अभी हमने सिर्फ topic पढ़े है जब हम थोड़ा practically entries करेंगे तो आपको और अच्छी से clear हो जाएगी चीक है अब मेरे question का answer दे दीजिए कि मान लीजिए मैंने 10 अजार का माल राम को उधार बेचा तो राम मेरे लिए क्या है मेरे कहने का मतलब है 10 अजार का माल मैंने राम को उधार बेचा तो राम मेरे लिए क्या है मेरा debtors या credit अच्छा चिक है कैसे क्योंकि मैं मुसे पैसे देने हैं क्या माल को आप ने दिया है पैसे वो ही तो देगा राम ही तो देगा तो इसलिए वो देंदार हो गया ना हां तो मैंने आपसे इसलिए तो पूछा हैना के देखो आप अपन 16 पाटिसापके बैक स्मेंस अनसर दिया तो बाकी के मारी में जो हैं उनके मारी में कॉशन आसका है कि क्यूं आपес अनसर दिया इसलिए छा कि आपने पूछा था क्यों और अब वो हमें वापस हमें कैश देंगे तो जो हमें पैसे देंगे वो हमारे लिए हमारे डैटर्स हो जाएंगे वहीं अगर यह एंट्री ऐसे होती कि हमने उधार माल खरीदा होता तो वो हमारे लिए हमारे क्रेडिटर हो जाते आज हमने बेच्चा है तो वो देंदार हो ठीक है sorry debtors हो गए ठीक है और आज अगर हम खरीद लेते तो वो creditors हो जाते और हम उनके लिए debtors हो जाते तो debtors creditors देखो वैसे तो बहुत छोटे topics है पट इनमें confusion बहुत जादा रहता है यह time के साथ जैसे आज मैं आपको बता रही हूँ बट मुझे भी बहुत बार confusion हो जाता है बाकि जैसे जैसे हम entries करते हैं तो entries हमें आराम से समझ में आ जाते हैं में entries कर लेते हैं बट सोड़ी के बाद debtors creditors वाला confusion भी खतम हो जाएगा ठीक है और किसी का कोई डाउट है तो आप पूछ लीजिए क्योंकि अब लास्त के पास्तात मिनाट हम cautioning के लिए ही रखेंग तो कोई बीडाउट है तो आप पूछी जैसे इंकम एक्समें डाटर क्रेडिटर कोस प्राइग बुक वैल्यू वगेरा में किसी में भी मैं कैस में इंट्री तभी होगी ना जब यानि कि नगतरासी होगी और या थो पैसा आया हो याह पैसा गया हो जानी अगर हमने माल खुरीदा हो इक मींडस कैश गया या समने माल बेचा हो कैश आया हो करते हैं जब उदhr already में स्व़ाशल साय reciprocal तेंदर चीज हमें डेटर स्क्राइटर हमें तभी शो करने होते हैं जब टांजिक्शन उधार में हुआ यह साथ ही मेरा आपको समझाया है कि व्यक्ति की डीटेल्स हम तभी तो रखते हैं आज एक शॉप होती है ठीक है माले जनरल स्टोर होते हैं कितने लोग आते जाते हैं तने दीन में सबकी डीटेल्स करते हैं नहीं वह अपने भाहि कहते में ऊद्धव का नाम लिखते हैं जो जिसे आप जानते हूं कि कुछ लोग ऊधार में टांजिक्शन उधार खाते जलते हैं type ठीके नाम तो लिखते हैं ना उनी के तो प्रॉड़ेट लिखते हैं जो उनसे उधार लेके जाते हैं इसे जब हमें आपको बाताएं कि टैली के अंदर हम थाप भी मेंटेन करने तो मांद लीजिए मांद लो की कुई कोई कॉस्मेटिक आइटा में जिसे मानों कोई पुछ भी हो सकता है जैते लोशन वगेरा तो अगर हम उसके एंट्री करेंगे तो सबसे पहले हम उसका नाम लिखेंगे जैते पॉंट्स चीक है उसके बाद हमने वो कितना खरीदा कि कॉंटिटी मान लीजिए दस दस बॉटल खरीदिया है ठीक और टो टो टल बॉकल हमने कितने की खरी एंधि कि किसी भी स्कूप को किसी भी संपत्ति को हम खातों में किस अमाउंट में दिखाते एंग यह्मों में दिखाते वह वे यू हमारी वेल्डियू केहलाँए लगा माम घर, है क्लिया है झाल झाल